देश के सबसे बड़े उद्योगपती मुकेश अमबानी के घर के बाहर विसफोटक से भरी कार रखने के मामले में बड़ी खबर सामने आई है इसकी जिम्मधारी जैशुल हिंद नाम के एक आतंकी संगठन ने दी है बताया जा रहा है कि घटना की जिम्मधारी लेते हुए जैशुल हिंद ने कहा है ये तो सिर्फ एक ट्रेलर है पूरी बिक्चर अभी बाकी है बता दें ये वही संगठन है जिसने दिल्ली सित इसराइली दूतावास के बाहर हुए धमाके की जिम्मधारी दी थी जैशुल हिंद ने अपने टेलिग्राम एप से टेरर अट अमबानी हाउस नाम के टाइटल के साथ एक मेसेज भेजा है जिसमें उन्होंने भारती जांच अजेंसीज को ललकारते हुए अमबानी परिवार से बिटकॉइन के जरिये पैसे की मांग की है इस मेसेज में जैशुल हिंद ने अमबानी को धंकी देते हुए कहा है कि अगर मुगेश अमबानी उनकी मांगे नहीं मानते हैं तो वो अकली बार उनके बेटे की कार पर हमला करेंगे वही उन्होंने इस मेसेज में ये भी दावा किया है कि विस्फोटक रखने वाले आतकवादी सुरक्षित ठिकानों तक पहुँच चुके है जैशुल हिंदे ने अपने मेसेज में लिखा है अलाह की इजाज़त लेते हुए जिस भाई ने अमबाने के घर के बाहर एस्यूवी खड़ी की थी वो सही सलामत घर तक पहुँच चुका है ये सिर्फ एक ट्रेलर था बड़ी पिक्चर आने वाली है हम तुमारे सबसे खौफनाक खौब है हम तुमारे आसपास मौजूद हैं हम तुमारे ओफिस में काम करते हैं हम एक आदमी की तरह तुमारे आसपास से गुजरते हैं हम हर जगे हैं जैश ने इस मेसेज में आगे भारत की जाच एजिंसियों को ललकारते वे लिखा है कि रोक सकते हो तो रोक लो तुम कुछ नहीं कर पाए थे, जब हमने तुम्हारी नाक के नीचे दिली में तुमें हिट किया था तुमने मुसात के साथ हाथ मिलाया लेकिन कुछ नहीं हुआ अल्ला के रह्मो करम से तुम बार-बार नाकाम्याब होगे इसके आगे इस मेसेज़ में सीधा मुकेश अमबाने के परिवार को धंकाते वे लिखा है नीता भावी और मुकेश भहिया और परिवार अगली बार ये SUV आपके बेटे की कार पर चड़ जाएगी अगर आप हमारी मांगे नहीं मानते हैं जो आप से कहा गया है वो रकाम आप ट्रांस्वर कर दो इसके बाद आपके बच्चे खुशी से जी सकेंगे बता दे 25 वरवरी को मुकेश अमबाने के घर एंचेलिया के बाहर से जिलिटिन से भरी कार बरामत हुई थी जिसमें पुलिस ने बताया था कि धाई किलोग्राम वजन की पीस चिलिटिन की छड़ी बरामत हुई है उसके साथ डिटोनेटर नहीं लगा था यानि कि वो एक बम नहीं था लेकिन अगर उसे बम की तोर पर इस्तेमाल किया जाता तो ये पीस चड़े पूरी कार उड़ाने के लिए काफी थी इसके बाद से सुरक्षा अजेंसियों में हड़कम मच किया था आपको ये भी बता दें इससे पहले जैश उल संगठन ने दिल्ली सित इसराइली दुदावास के सामने विस्फोट करवाया था इस घटना की जिम्यदारी भी जैश ने टेलिग्राम की मेसेज से ही ली थी जैश उल हिन ने टेलिग्राम पर A Strike in the Heart of Delhi टाइडल से लिखे इस मेसेज में ये भी धमकी दी थी कि ये तो अभी शुरुआत है आगे भारत के बड़े शेरों को टागेट किया जाएगा जानकारों की राए में जैश उल हिन नाम के संगठन की आइडियोलोजी जैश उल अदल नाम के संगठन से जुड़ी हो सकती है फिलाल दक्षिर मुंबई की पेडर रोड में मौजूद अंबाने की घर के आसपास का इलागा पुलिस चावनी में तबदील हो चुका है इस घटना की जाच में नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजिंसी के साथ मुंबई ATS और मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच की दस से जाधा टीमें लगी होई है चपपे चपपे पर पुलिस आने जाने वालों की तलाशी कर रही है हमारे वीडियो को लेकर आपकी क्या है राए हमें कॉमें सेक्षन में जरूर बताएं वीडियो को शेर करें लाइक करें बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल चानल टीवी नाइन भारत वर्ष